Hi friends, this is Mahesh here and welcome back to our channel once again. Friends, if you are new to the channel, hit the subscribe button, bell button को जरूर सिलेक्ट कर लीजिएगा, आपको जो भी नया वीडियो आएगा उसका तुरंत नोटिफिकेशन मिलते जाएंगे। फ्रेंड्स, अभी देखोगे कल के लिए हम लोगों ने एनालिसिस किया था 18 अगस्त के लिए and the beautiful expiry was there, right. जो भी हम लोगों ने लेवल्स बनाई थी, जो मैंने आपको एक्सप्लेन किया था, अगर आप जाके देखोगे ना, what a fantastic level was there. ये चलो मैं आपको इसी इसमें बताता हूँ कि किस तरीके से हम लोगों ने ये बनाया था। थोड़ा सा 18 अगस्त का मैंने आप लोगों को यहाँ पे बना के दिखाया था, आप देख सकते हो। सिंपली देखो मार्केट यहाँ ओपन हुआ, एक इंडिसिसिव कैंडल का फॉर्मेशन हुआ, यहाँ से ऊपर गया, यहाँ पे मैं मार्केट में आया था। एग्जैक्टली यहाँ पे शूटिंग स्टार का फॉर्मेशन हुआ, 935 के लेवल ब्रेकडाउन, एग्जैक्टली 9861 का टारगेट, यहीं पे हैमर कैंडल का फॉर्मेशन, और आप देखो ऊपर के तरफ यहाँ से ट्रेड लेते तो माइंड ब्लोइंग 100 पॉइंट की मूवमेंट, 95 पॉइंट्स की मूवमेंट ऊपर के डायरेक्शन में हुई। कहीं ना कहीं जो चीज़ें मैं आपको बता रहा हूँ, इवन आपको मैंने ये लेवल बताई थी, आप जाके देखो कि मैंने आपको ये जो पिंक कलर के दो लेवल्स हैं ना, मैंने आपको कल ही बोला था इनको ड्रॉ करके रख देना है। आप देखो किस तरीके से मार्केट में ट्रेड बनता है और किस तरीके से ट्रेड होता है। देखो मार्केट नीचे आया, भले ही आपको ट्रेड नहीं मिला होगा, यहाँ रिटेस्ट हुआ और यहाँ से एक शॉर्टिंग की पोजीशन बनी थी और एग्जैक्टली आपका टारगेट यहाँ पे डन हो गया था। सो इन दिस वे अगर आप देखोगे तो यहाँ पे एक अपॉर्चुनिटी थी ट्रेड करने की, या फिर यहाँ पे एक बड़ी अच्छी अपॉर्चुनिटी थी जहाँ पे हैमर कैंडल का फॉर्मेशन था और मार्केट कंटिन्यू ऊपर के डायरेक्शन में मूवमेंट किया। अब यहाँ आप शूटिंग स्टार पे ट्रेड करो या फिर रिटेस्ट पे ट्रेड करो या फिर यहाँ पे ट्रेड करो तो प्रॉफिट तो बना है। हाँ, इनिशियली कुछ लोगों ने यहाँ पे एंट्री की थी, बट प्रॉपरली है ना, देखो क्या होता है, मैं आपको सबको बता रहा हूँ, यहाँ पे भले ही आपका प्रॉफिट तो हो गया होगा, कोई दिक्कत की बात नहीं, बट सी ये कैंडल यहाँ तक आई और ये एग्जैक्टली ऊपर के ऊपर ही चली गई, तो 15 मिनट में ही इतना बड़ा मूवमेंट हो गया, तो आपने यहाँ एंट्री की होगी तो अच्छा प्रॉफिट तो बना होगा। बट जनरली मार्केट ऐसा आके नीचे इस तरीके से मार्केट जब सेटअप बनाता है प्राइस एक्शन, उसके बाद अगर एंट्री करते हो ना तो वो ज़्यादा बेहतर होता है। So this is the first point that you have to remember. दूसरी चीज़ कि यहाँ पे अगर आपको ऊपर कितना जाने वाला पता नहीं तो 850 का पुट शॉर्ट कर सकते थे, 800 का पुट शॉर्ट कर सकते थे। 24 पे अवेलेबल था 850 का पुट, जो मैंने 15 पे शॉर्ट किया था, आप Telegram पे जाके देख सकते हो। ये सारी चीज़ें मैंने खुद की थी। 14 रुपीज़ पे और 16 रुपीज़ पे 850 का पुट और 18,000 पे, फिर मैंने इसमें एडिशन किया था 850 के पुट में जब वो 24 के आसपास गया था। तो अल्टीमेटली इवन सिर्फ इतनी ही क्वांटिटी आप रखते ना यही, तो ये ऑलमोस्ट 10,000 का प्रॉफिट देके चला गया। मैंने तो नॉन डायरेक्शनल ट्रेड बनाया था बिकॉज आई वॉज श्योर कि 18,000 का कॉल जीरो होने वाला है। एंड अगर आप इस वीडियो में देखे, मतलब देखा होगा 16 अगस्त का, बहुत कम लोगों ने देखा है, बट, uh, 16 अगस्त का वीडियो यहाँ पे मैंने क्लियरली बोला है, 3 टू 5 मिनट्स पे जाके चेक करो कि 18,000 का कॉल जीरो होने के फुल चांसेस है। And exactly I have done the same thing, right. तो today I got the opportunity कि मैं 18,000 का कॉल मुझे 16-17 रुपीज़ पे मिल गया, तो ये दोनों ही ऑलमोस्ट जीरो हो गए। और आप देख सकते हो एंड में मैंने कुछ पुट भी शॉर्ट किए थे जो बहुत कम प्राइस पे थे, 4 रुपीज़ पे, अ, 700 क्वांटिटी, तो ये भी 3,000 रुपये का प्रॉफिट देके चला गया। So see how the levels are working, uh, on the chart, और वो भी मैं एक दिन पहले देता हूँ, बट हालांकि इसको थोड़ा सही ढंग से ट्रेड करते हो। देखो कितने लोगों ने यहाँ पे पैसा बनाया, बहुत अच्छे आप फीडबैक देख सकते हो और कितने अच्छे से लोग ट्रेड करते हैं। बट सीख के ट्रेड करोगे तो कोई दिक्कत की बात नहीं। अगर चाहते हो तो आप यहाँ पे हमारे, अ, एप्लीकेशन को डाउनलोड ज़रूर कर लेना, अगर अभी तक आपने नहीं किया है। ये लिंक आपको Telegram पे मिल जाएगी। Telegram चैनल ज्वाइन करना है तो इसकी लिंक भी आपको यहाँ पे मिल जाएगी, डिस्क्रिप्शन पे जाके चेक कर सकते हो। अगर कोई दिक्कत आती है तो मेरा व्हाट्सअप नंबर इसे डिस्क्रिप्शन में मी-, नीचे मिल जाएगा, वहाँ पे भी आप, आप मुझे पिंग कर सकते हो। So this is all about कि आज का ट्रेड किस तरीके से था। तो देखो फ्रेंड्स, मार्केट की क्लोजिंग अगर देखोगे तो हम लोग चलते हैं डेली टाइम फ्रेम पे। What a wonderful closing, right. Market नीचे आया, कहीं ना कहीं 903 के लेवल पे ओपन हुआ, ऑलमोस्ट नीचे की तरफ आया, रिजेक्शन लेके गया। हाँ, और एक बात, अगर इसको आप पीछे करके देखोगे ना तो you will get some clarity. ये मैं आपको, ये जो है ना, ये पीछे से अगर आप देखोगे तो कल के डेट में यहाँ से इतना बड़ा रिजेक्शन आया था, ऊपर की तरफ मार्केट चला गया। दूसरी चीज़, मार्केट यहाँ पे रेड कैंडल बनाई और इतनी तुरंत ऊपर चले गया, तो कहीं ना कहीं ये क्लैरिटी आपको थी, मतलब मुझे तो ये था कि मार्केट इसके नीचे जाना इम्पॉसिबल लगने वाला था, ठीक है। वो आगे मैं और एक्सप्लेन करूंगा, पहले कल का एनालिसिस कर लेते हैं। क्लोजिंग बड़ी ही प्यारी है, बहुत अच्छी है। ओआई डेटा को देख लेते हैं, कुछ चीज़ें मिलती हैं क्या नहीं। देखो 18,000 अभी एट द मनी है, थर्टी लाख एटी थाउजेंड का ऑलमोस्ट ओआई चेंज आज के, देखो थर्सडे है, अभी एक्सपायरी मतलब नेक्स्ट एक्सपायरी का आज का प-, कल का पहला दिन होगा, तो अभी डेटा जो है वो डिस्क्रीट फॉर्म में है, बहुत ज़्यादा ओपन इंटरेस्ट अभी बना नहीं है, बट स्टिल थर्टी लाख एटी थाउजेंड का ओ आई चेंज है आज के डेट में और टोटल ओ आई है 64 लैक्स का। तो 18,000 will work as a resistance as of now. कल कहाँ ओपनिंग होती है that matters, ये ब्रेकआउट भी हो सकता है। दूसरी चीज़, डायरेक्टली ब्रेकआउट होना थोड़ा सा मुश्किल लग रहा है, ठीक है। अब दूसरी चीज़ 17,900 पे ओआई चेंज और ओआई दोनों ही हाईएस्ट है, तो कहीं ना कहीं 17,900 पे एक सपोर्ट का काम करेगा, राइट। दोनों की प्राइस देखे चले, अ, 18,000 कॉल पुट की तो ऑलमोस्ट 130, 129 और 123 है, तो कहीं ना कहीं 260 पॉइंट का एक रेंज बनेगा मार्केट में। नीचे आओगे 250 पॉइंट्स तो यहाँ पे सपोर्ट बनेगा, ऊपर की तरफ रेजिस्टेंस बनेगा। सो let's see क्या आगे मार्केट में इस तरह से काम करता है। देखो अब यहाँ पे डेली टाइम फ्रेम पे हम इसको थोड़ा छोटा करेंगे तो लेवल्स कहाँ से आएगी आपको दिख जाएगा, और हमेशा फॉलो करते होंगे तो पता ही होगा। अभी जो नेक्स्ट लेवल आ रही है 18,090 की लेवल आएगी हमारी, और उसके ऊपर 342। अब ये मैं वीकला, वीकली का बता रहा हूँ, कल के लिए नहीं बता रहा हूँ कि आगे क्या-क्या होने वाला है, ठीक है। तो देखो अल्टीमेटली ये जो बॉक्स मैंने बनाया हुआ है ना, यहाँ पे जाके एक लेवल्स मार्क कर लेते हैं, इसको कुछ कलर चेंज कर लेते हैं। अभी देखो 18,200 इज कमिंग, राइट। अगर मार्केट इसके ऊपर सस्टेन हो जाता है तो नेक्स्ट लेवल हमारी 18,090 पे आ रही है।
अगर ये मार्केट इस 18,000 के ऊपर, ये जो लेवल है अभी 18,000 की आएगी, इसको भी 18,000 के ऊपर अगर मार्केट सस्टेन हो जाता है, ठीक है, एग्जैक्ट इंट्राडे में कौन सी लेवल रहेगी मैं आपको बताने वाला हूँ। अभी फिलहाल 18,000 के ऊपर अगर मार्केट सस्टेन हो जाता है तो फिर मार्केट को 18,200 आना बहुत आसान हो जाएगा। So it will again rally और मे बी नया हाई भी बन सकता है, but 18,200 it can reach, right. तो डेली चार्ट पे, पे बुलिश है Nifty, कोई दिक्कत की बात नहीं। इवन Banknifty भी आप देखोगे, इसको थोड़ा सेव कर लेते, मतलब जब भी देखेंगे ये सारी चीज़ें क्लियर रहेगी। Banknifty में एक बहुत अच्छे प्राइस पे क्लोज हुआ है thirty nine thousand six seventy, six eighty के आसपास, और आगे का जो है ऑलमोस्ट ऑब्वियसली बीच में रेजिस्टेंसेस है, मैं वीकली इसमें बता रहा हूँ। आगे की जो नेक्स्ट लेवल आ रही है 40,055 और 181, so this level can also bank Nifty will try to reach. कहाँ से आए पीछे से चार्ट में देख सकते हो। तो ये जो जोन है बड़ा इंपॉर्टेंट जोन है। अब देखते हैं यहाँ Banknifty क्या करता है। ऐसा नहीं है कि और ऊपर चला जाएगा। आज की कैंडल आप Banknifty में देखो तो माइंड ब्लोइंग मूवमेंट ही ऊपर के डायरेक्शन में, ठीक है। हमारी जो लेवल थी आपने अगर लगा के देखा होगा तो आपको पता चला होगा कि Banknifty में किस तरीके से ट्रेड बना आज के डेट में, राइट। तो अभी देखते हैं कि इंट्राडे के लिए हम लोग कहाँ से पोजीशन बना सकते हैं। हाँ, बट एक है कि अगर Nifty इसके ऊपर चला जाता है, 18,000 के ऊपर सस्टेन हो जाता है, तो don't think about to short, short करने के बारे में मत सोचना, ठीक है। एक और एक लेवल रहेगी जो मैं बताऊंगा आपको, बट 18,000 के ऊपर अगर मार्केट रहता है तो इसको बिल्कुल ही शॉर्ट मत करो। मार्केट में अगर आप सेलिंग साइड का, अगर पुट साइड का ट्रेड लेना चाहते हो 2-4 दिन का, तो जब तक 17,000 ये जो लेवल है 836 ये ब्रेकडाउन नहीं होती, ठीक है। या पहली बात तो देखो, मार्केट में अगर एक रिवर्सल आ भी जाता है कि यहाँ से रिजेक्शन होके 18,000 से मार्केट नीचे भी आ गया था, मोस्ट पॉसिबल जो लो मुझे दिख रहा है वो है 17,718, यहाँ तक ही मार्केट आ सकता है। अगर यहाँ से फिर से मार्केट बाउंस बैक होने के चांसेस बहुत ज़्यादा है, तो अगर वो भी रिजेक्शन लिया तो इतना ही रिट्रेसमेंट पॉसिबल है। ये इतना बड़ा नीचे मुझे तो अभी एज ऑफ नो नहीं दिखता है, अगर आगे कंडीशन बनती है तो देखेंगे, ठीक है। तो पहली बात तो ये जो गैप थोड़ी सी पड़ी है ये फील हो सकती है, नीचे की गैप को तो छोड़ दो, इतनी वो सिग्निफिकेंट गैप अभी नहीं रही। लेकिन अभी मार्केट का जो ट्रेंड है पॉजिटिव है, तो देखते हैं इस जोन में मार्केट क्या करता है। इसके ऊपर हम लोग फिर से बुलिश जाएंगे, पुट में ट्रेड बिल्कुल ही नहीं करेंगे। थोड़ा सा कल फ्राइडे है तो ऑप्शन सेलिंग में भी इतना कोई डिक्के का कोई फ़ायदा हमें होने वाला नहीं है। तो किस तरीके से ट्रेड करेंगे, इंट्राडे के लेवल्स के साथ देखेंगे, जो हमारी इंपॉर्टेंट टीएम लेवल्स है उसके साथ में। एट द सेम टाइम कल कहाँ ओपनिंग होती है बड़ा मैटर करेगा। इवन मैं आपको कुछ इंटरेस्टिंग चीज़ बताऊंगा। कल मैंने एक्सजीएफ Nifty को लेवल ड्रॉ करके आपको बताया था, ठीक है। ये कल की लेवल्स एज इट इज होगी, आज की मैंने ड्रॉ नहीं किया। जस्ट अ मिनट, इनको ओपन होने देते हैं।
देखो ये आपके सामने मैंने यहाँ पे येलो लाइन बनाया था और मैंने ये भी कहा था ये भी एक रेजिस्टेंस का काम कर सकता है, राइट। तो ये एक इंपॉर्टेंट लेवल थी। आप देखो मैंने कहा था कि कल मार्केट कहाँ ओपन होता है, मतलब ये मार्केट कहाँ पे 9:15 पे रहेगा देखना पड़ेगा। सो ऑलमोस्ट आप देखोगे तो ये लेवल पे ही मार्केट कंटिन्यू रिजेक्शन ले रहा था इसी जोन से, और देखो मार्केट यहाँ पे ड्रॉप हुआ 11:55 को। हमारी एंट्री वहाँ पे पॉजिटिव थी, हैमर कैंडल का फॉर्मेशन हुआ एग्जैक्टली उसी समय पे यहाँ पे भी मार्केट ने सपोर्ट को टच किया और यहाँ से देखोगे तो कितनी मूवमेंट हुई, आप जाके देखोगे तो यहाँ से लो के बाद सीधा हमारे मार्केट 136 पॉइंट, तो वन वे रैली कंटिन्यू यहाँ पे हुई और इस टारगेट पे जाने के थोड़ा सा पॉज लिया। हालांकि 18,026 मार्केट ने टच किया। 18,026 शायद याद होगा आपको कि मैंने यहाँ पे 18,027 बताया था हमारे Nifty में आज के डेट में, हालांकि वो गया नहीं, बट सी 18,000 इसके पहले भी बताया। अगर एनालिसिस की वीडियो हमेशा देखते होगे तो ये सारी चीज़ें पता होगी। 18,026.5 के आसपास आप देखो हाई कहाँ पे 18,026.5 देखो यहाँ दिखेगा, ठीक है। यहीं से रिजेक्शन लेके फिर से ड्रॉप हुआ, कितने पॉइंट क्या है भाई, ऑलमोस्ट 88 89 पॉइंट का। तो ये जो लेवल्स मैं आपको प्रोवाइड करता हूँ इसको हल्के में बिल्कुल मत लेना, राइट। चलो देखते हैं कि अभी क्या है, ऑलमोस्ट 17,800, 17,974 पे है, तो 18,000 के आसपास रहेगा। देखते हैं कल का ओपनिंग, ये कल की लेवल नहीं है, ये अभी वैलिड नहीं है, कल के लिए ख़त्म होगी। तो अभी देखते हैं हमारी जो इंपॉर्टेंट लेवल रहेगी उसको किस तरीके से ट्रेड कर सकते हैं। तो सबसे पहले हम लोग Nifty को देखते हैं। सो Nifty में इंपॉर्टेंट लेवल देखो, सबसे पहले यहाँ पे इसको बना लेना यार, ठीक है, क्योंकि ये एक रिजेक्शन का जोन था, आज यहाँ से रिजेक्शन हुआ है, तो मार्केट कहीं ना कहीं इसके बीच में अगर रहता है लाइकवाइज इसके बीच में, तो जनरली मैं कोई ट्रेड लेना पसंद नहीं करूंगा। अगर यहाँ पे प्राइस सेक्शन बन के ऊपर की तरफ जाता है then I will take the trade, I can sell the put, ठीक है, या फिर कॉल भी बाय कर सकते, कल फ्राइडे ही है तो। बट कहीं ना कहीं प्राइस सेक्शन हो के मार्केट चला जाना चाहिए अगर साइडवेज ओपन हुआ। अगर मार्केट नीचे की तरफ आता है तो फिर से एक चीज़ याद रखनी है आपको, यहाँ पे और एक लेवल दिखेगी, इसको मार्क करना पड़ेगा। चार्ट पे जाके देखो कौन सी लेवल बन के आ रही है, ऑलमोस्ट ये भी एक, ये जो कैंडल है ना, ये देखो यहाँ से बनेगी, तो 17,929 इसके नीचे अगर क्लोज करने लगता है, हाँ उसके नीचे और एक लेवल आएगी ये वाला, तो ये जोन ही बनेगा 921 का। तो थोड़ा सा हम लोग डिफेंसिव ट्रेड करेंगे कल। इस जोन के अगर नीचे चला जाता है तो then we can go for the target 876, right. तो ये तो हमारी इंपॉर्टेंट लेवल है, बट यहाँ पे प्राइस सेक्शन बन जाएगा इस तरीके से कि जैसे यहाँ से सेल हुआ, फिर ये नीचे आया, फिर रिजेक्शन लिया, तो फिर हमारी जो एंट्री है वो पॉसिबल होगी इस जगह पे, right. So in this way we can trade. कहाँ ओपनिंग होती है that matters, but again it will try to go up, ये मुझे लग रहा है। तो ओपनिंग पॉजिटिव होती है या फ्लैट होती है तो ये थोड़ा सा जोन टाइम पास वाला रहेगा, फिर ऊपर की तरफ या नीचे की तरफ एक मूवमेंट हो सकती है। दूसरी चीज़, ऊपर की तरफ अगर मार्केट 18,022, याद रख लो नंबर को समझ लो, 18,022 और उसमें 18,022 टू 30, इसके ऊपर अगर मार्केट क्लोज हो जाता है, ठीक है, इसके ऊपर, तो भैया सीधा बुलिश मार्केट जाएगा। मार्केट ऊपर की तरफ कल लेवल बताऊंगा, वो डेली एनालिसिस पे बता दिया, 18,080 टू 90, 60 पॉइंट की मूवमेंट सीधा सीधा क्लियर कट दिख रही है, ठीक है। अगर इसके ऊपर चला जाता है और मार्केट ट्रेंडिंग होता है, यहाँ ओपन होकर अगर मार्केट बड़ी कैंडल बना देता है या डायरेक्टली यहाँ ओपन होता है और फिर यहाँ पे सपोर्ट लेता है, तो भैया हम लोग यहाँ बुलिश जाएंगे, मार्केट ऊपर की तरफ चला जाएगा। Obviously I am going to sell the put, right. आप कॉल बाय करना चाहते हो तो 18,000 का कॉल बाय कर सकते हो, कोई दिक्कत की बात नहीं, 120 ने 130 पे, बट इतना आसान नहीं होगा। अभी एज ऑफ नाउ कंडीशन बनी है कि 18,000 पे कॉल सेलर्स है, तो इतना आसान भी नहीं होगा। ये जब 18,022 25 टूटेगा, सस्टेन होने लगेगा, तो वहाँ का ओ आई डिक्रीज होगा, तब जाके मार्केट रैली करने के लिए रेडी होगा, ठीक है। तो कहीं ना कहीं पुट सेलिंग में इंक्रीमेंट होनी चाहिए और कॉल सेलर्स निकलने चाहिए, तब जाके ये बड़ी मूवमेंट कंटिन्यू ऊपर की तरफ करेगा। तो देखते हैं कल कहाँ ओपन होता है। अदरवाइज इस जोन को थोड़ा सा टाइम पास जोन करके छोड़ देते, कंटिन्यू 4 दिन से प्रॉफिट बना रहे भाई हम लोग, बहुत अच्छे सेटअप बन रहे डेली, फिर भी कुछ लोगों को समझ में नहीं आता, तो यू हैव टू, मतलब आपको थोड़ा देखने की ज़रूरत है, समझने की ज़रूरत है, मार्केट में पेशेंस के साथ ट्रेड करनी चाहिए, राइट। तो इस तरीके से हमारा Nifty का ट्रेड रहेगा। Banknifty के लेवल्स मैं आपको बता दूं, 39,893, मार्क कर लो, 39,807 इंपॉर्टेंट लेवल रहेगी। इसके ऊपर banknifty is going to be bullish again, no need to take any tension. इसके ऊपर Banknifty ऊपर की तरफ जा सकते हैं। ऊपर के लेवल्स मैंने आपको सबको बताया किस तरह से निकालनी है। दूसरी चीज़, नीचे की तरफ 39,600 बहुत इंपॉर्टेंट है, ब्रेक, ब्रेकडाउन नहीं होना चाहिए मोस्ट प्रोबेबल। अगर ये ब्रेकडाउन होता है तो हल्का सा Banknifty में प्रेशर रह सकता है। एक आ रहा है 39,380, ये लेवल्स मार्क करके रख सकते हो, किस तरह से काम करते हैं तो बहुत बार आप लोगों ने देखा होगा। At the same time almost 14-15 minutes का वीडियो हो चुका है, तो यहाँ पे हम अभी रुक जाते हैं। एंड वन अनाउंसमेंट, अगर आप यहाँ पे चाहते हो तो आपके लिए कुछ कूपन्स अवेलेबल है, तो as you apply the coupon the course fee will reduce drastically, right. So you can apply this coupon, and if you want to enroll for the course you can go for this, right. So this is all about, and hit the like button, क्योंकि व्यूज बहुत कम आ रहे हैं, ठीक है। मैं आप लोगों के लिए वीडियो रिकॉर्ड करता हूँ, आप लोग बोलते हो हमेशा, इसीलिए वो सारी चीज़ें होती है। अदरवाइज फिर ये, अ, अगर इतना रिस्पॉन्स मुझे अच्छा नहीं मिला तो अगेन हम लोग वो कंटिन्यू करना थोड़ा मेरे लिए मुश्किल हो जाएगा। That is the simple thing, right. तो आज के लिए अभी यहाँ रुकते हैं। जितने ज़्यादा से ज़्यादा लाइक हो सके कर सकते हो। Share this video with friends and family. Thank you once again, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।